तो इस वीडियो में CHSL Pre का जो एग्जाम हुआ है 2023 में कि थर्ड अगस्त का शिफ्ट फोर का पेपर डिस्कस करने वाले हैं और ये जो है इस बार का सबसे डिफिकल्ट पेपर बताया जा रहा है। तो बिना कोई टाइम गंवाए चलिए हम चलते हैं क्वेश्चंस पे। क्वेश्चन नंबर वन में बोल रहा है कि a boat goes 10 kilometre upstream in 50 minutes और जो स्ट्रीम का स्पीड है वो है तीन किलोमीटर पर घंटा। तो हमें बताना है स्टिल वाटर में इसका स्पीड कितना होगा, किसका, बोट का। अच्छा बताइए, अपस्ट्रीम का मतलब क्या है कि अगेंस्ट द स्ट्रीम, मतलब v माइनस यू, यू का वैल्यू तीन किलोमीटर पर घंटा दिया है, दस किलोमीटर जा रहा है पचास मिनट में, तो पचास को हम क्या कर लेते हैं, फिफ्टी बाई सिक्सटी लिख लेते हैं। फिफ्टी बाई सिक्सटी क्यों लिखा हमने, क्योंकि इसको किलोमीटर पर घंटे में बदलना है। तो v का वैल्यू कितना आ गया, फिफ्टीन किलोमीटर पर आवर। सही आंसर इस क्वेश्चन का क्या निकल के आएगा, option number two. Question number two में है कि एक पाई चार्ट दिया हुआ है। अच्छा, शायद ये अच्छे से नहीं दिख रहा होगा तो हम इसको जूम करके दिखाते हैं आपको। तो हमें क्या करना है कि फ्रूट को मार्केट में दिया, there fifty thousand K G of oranges in the market. तो हमें मस्क मेलन एंड वाटरमेलन का क्वांटिटी क्या होगा बताना है। तो पहले देख लेते हैं कि ये ऑरेंज किधर है भाई। ऑरेंज है आपका इधर, वाटरमेलन के बाद ऑरेंज, तो ऑरेंज है फिफ्टीन परसेंट। तो फिफ्टीन परसेंट का जो वैल्यू है क्वेश्चन में दे दिया है फिफ्टीन थाउजेंड के जी। एक परसेंट का वैल्यू कितना हो जाएगा, एक हज़ार किलो। ठीक है, हमें क्या निकालना है, मस्क मेलन। अच्छा क्वेश्चन में देख लीजिए जो फिर से, मस्क मेलन एंड वाटरमेलन का एक साथ निकालना है। तो ये है आपका वाटरमेलन, वाटरमेलन कितना हो गया बीस और मस्क मेलन कितना हो गया पाँच, तो बीस प्लस पाँच पच्चीस, ट्वेंटी फाइव परसेंट का वैल्यू कितना हो जाएगा ट्वेंटी फाइव थाउजेंड। तो अगर ट्वेंटी फाइव थाउजेंड है तो सही आंसर निकल के आ जाएगा ऑप्शन नंबर टू। हमें x प्लस वाई का लिस्ट वैल्यू बताना है कि ये जो नंबर दिया है क्या है, एटी एट से डिविजिबल हो। एटी एट का मतलब आपको समझ लेना है इलेवन इंटू एट, तो इलेवन से भी डिविजिबल होना चाहिए, एट से भी। नंबर क्या है seven eight zero x five three three y two four. Eleven के लिए क्या है कि हम इवन प्लेस पे जो डिजिट्स है उसको ऐड करेंगे, ऑड प्लेस पे जो डिजिट है उसको ऐड करेंगे और उसके डिफरेंस को हम क्या करेंगे कि वो इलेवन से डिविजिबल हो जाए। तो आइए देख लीजिए इधर, सेवन प्लस जीरो सेवन, सात पाँच बारह, तीन पंद्रह दो सत्रह, seventeen minus eight plus x ग्यारह वाई पंद्रह, ये हो गया पंद्रह प्लस एक्स प्लस वाई। तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं कि ये जो वैल्यू होगा कितना गया, two minus x plus y आ गया है। इलेवन से डिविजिबल होने के लिए एक्स प्लस वाई का क्या क्या पॉसिबिलिटी है, एक तो दो हो सकता है कि जीरो हो जाए, फिर क्या हो सकता है तेरह हो सकता है, और बस दो और तेरह हो सकता है। लेकिन ऑप्शन में तो तेरह दिया ही नहीं है, तो एट से चेक करने की ज़रूरत ही नहीं पड़ी। एक्स प्लस वाई का वैल्यू क्या आ गया टू।
तो आप ऐसे देख सकते हैं कि कैलकुलेशन को कैसे सिंप्लीफाई किया जाए, एक्स्ट्रा चीज़ कैलकुलेट करें ना, ऑप्शन का हेल्प ले लेके सॉल्व करना है तो जल्दी हो। ये है क्वेश्चन नंबर फोर, इसमें क्या है कि cot A plus cos A का वैल्यू पी है and cot A minus cos A का वैल्यू क्या है, क्यू है, और हमें बताना है कौन सा ऑप्शन सही होगा। इसमें हम क्या कर लेते हैं कि ए का वैल्यू ना 45 डिग्री अज्यूम कर लेते हैं। 45 जैसे ही अज्यूम किया तो पी का वैल्यू हो जाएगा one plus one by root two और क्यू का वैल्यू कितना हो जाएगा one minus one by root two. देखिए पी क्यू तो सभी जगह आया है, जैसे ही हम पी क्यू निकालेंगे आ जाएगा one minus one by two, जिसका वैल्यू हो गया one by two. P Q का वैल्यू वन बाई टू है। P square plus Q square and P square minus Q square क्या होगा ये देख लेते हैं। P square minus plus Q square जब आप निकालने जाएंगे तो ये आ जाएगा two times one plus one by two, two times A square plus B square आ जाएगा थ्री बाई टू, ये तो थ्री आ गया। लेकिन अगर हम P square minus Q square लिखने जाएंगे ये आ जाएगा फोर टाइम्स पी क्यू। अच्छा फोर टाइम्स पी क्यू बोल रहे हैं कि four times A into B, A A है ए बी है तो ए इंटू बी करेंगे तो कितना आएगा वन बाई रूट टू आ जाएगा। तो ये वैल्यू आ गया है two root two. P square minus Q square का वैल्यू है two root two and P square plus Q square क्या है थ्री। अभी एक एक ऑप्शन चेक करना है। अगर आप थर्ड ऑप्शन चेक करेंगे तो थर्ड ऑप्शन में कितना है रूट सिक्सटीन, पी क्यू का वैल्यू कितना है आपका वन बाई टू, तो ये आ गया है रूट एट, रूट एट को आप बोलेंगे टू रूट टू, तो टू रूट टू इधर भी टू रूट टू इधर भी, सही आंसर क्या हो गया ऑप्शन नंबर थ्री। फिर आपको लगेगा कि अरे एग्जाम में तो हमें चेक करेंगे ही नहीं सबसे पहले, कोई बात नहीं। फिर आप क्या करेंगे, यहाँ पे आपको दिख रहा है कि ये जो वैल्यू है ऑप्शन नंबर टू, ये आ गया one by four into one by root P Q. सीधी सी बात है कि पी क्यू का वैल्यू वन बाई टू आ रहा है तो P square plus Q square three आने का तो कोई सवाल ही नहीं है ना, ही भी यहाँ पे थ्री यहाँ पे भी थ्री, तो थ्री आने का तो कोई सवाल ही नहीं आ रहा है, तो एक ही बचा option, option number three. Question number five में है कि sine P plus Q one है और cos P minus Q root three by two है, तो पी का वैल्यू बताना है। Sine P plus Q one का मतलब हो गया कि पी प्लस क्यू का वैल्यू हो गया नब्बे डिग्री, पी माइनस क्यू का वैल्यू कितना हो गया, यहाँ से आपको दिख रहा है रूट थ्री बाई टू है तो इसको थर्टी डिग्री होना पड़ेगा। इसका मतलब क्या हो गया कि पी का वैल्यू साठ हो गया एंड क्यू का वैल्यू क्या हो गया आपका तीस डिग्री। तो सही आंसर निकल के आएगा ऑप्शन नंबर थ्री, क्योंकि हमें पी का वैल्यू। क्वेश्चन नंबर सिक्स में बोला है कि एक जो टेबल है रिप्रेजेंट कर रहा है कि number of candidate A appear वाला है, पी पास वाला है। एक स्क्रीनिंग टेस्ट हुआ है चार साल में, टेस्ट ओवर फोर ईयर्स चार साल तक चला है डिफरेंट स्टेट में। तो हमें बताना है, क्वेश्चन का ध्यान से पढ़ना है और आंसर करना है। ये क्या बोल रहा है कि average of appearing candidate in screening test from all four state in two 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 zero two one, मतलब कि दो हज़ार इक्कीस में जो अपीयरिंग कैंडिडेट थे हर एक स्टेट में, इनका हमें एवरेज चाहिए। चलो भाई एवरेज निकाल लेते हैं। एवरेज निकालने के लिए क्या करेंगे, एवरेज कुछ भी मान लेते हैं, जैसे एवरेज हमने चार हज़ार मान लिया, ठीक है, क्योंकि चार हज़ार के आसपास ये सब नंबर से, प्लस फिर एडजस्टमेंट स्टार्ट होगा। पहला जो है उनतीस सौ है, तो चार हज़ार से कितना कम है, ग्यारह सौ, तो माइनस ग्यारह सौ हो गया। सेकंड जो है सैंतालीस सौ है, चार हज़ार से कितना ज़्यादा है, सात सौ, तो प्लस का सेवन हंड्रेड हो गया। तीसरा जो है चार हज़ार से छः कम है, तो माइनस का सिक्स हंड्रेड हो गया। फिर जो चौथा है वो चार हज़ार से आठ ज़्यादा है, तो प्लस का एट हंड्रेड हो गया। और एक टोटल को क्या करना है भैया, यहाँ से आपको दिख रहा होगा कि टोटल को हमें फोर से डिवाइड करना पड़ेगा। तो चार हज़ार इधर देख लीजिए प्लस, प्लस था ये, प्लस में ग्यारह छः सत्रह, सत्रह सौ पंद्रह सौ, तो माइनस दो सौ बटा चार। तो यहाँ से आपको दिख रहा है कि ये आ गया है three nine five zero. Three nine five zero का मतलब सही आंसर हो जाएगा option number two. Question number three में है कि शोभा जो है वो फाइव वन थ्री जीरो में परचेज की है साड़ी और उसको डिस्काउंट मिला है एक टेन परसेंट का, एक फाइव परसेंट का, तो हमें मार्क्ड प्राइस बताना है। जो भी मार्क्ड प्राइस है उसमें पहला डिस्काउंट टेन परसेंट का है, मतलब दस का आइटम नौ में मिला होगा। सेकंड फाइव परसेंट का है, मतलब बीस का आइटम उन्नीस में मिला होगा और इसका वैल्यू है फाइव वन थ्री जीरो। तो यही मार्क्ड प्राइस बताना है, कोई बात नहीं। नौ से अगर करेंगे तो नौ पच्चे पैंतालीस है, नौ सत्ते तिरसठ, पाँच सौ सत्तर, उनतीस से तीस बार में। तो जो मार्क्ड प्राइस है यहाँ से आपको दिख रहा है छः पे तीन शून्य, सिक्स थाउजेंड, सही आंसर है option number one. Question number eight में है कि माइनर आर्क बी सी जो है B A C and B D C, दो पॉइंट ए एंड डी जो सरकमफेरेंस पे है मेजर सेक्टर पे, और इसका सर्कल क्या है, सर्कल नहीं सेंटर क्या है ओ। देख लेते हैं, एक माइनर आर्क है बी सी, दो पॉइंट है A and D major arc पे, तो ये एंगल ऐसे ऐसे बन रहा है, ये दिया हुआ है, चलो ठीक है कोई समस्या नहीं। सेंटर है ओ। क्वेश्चन में दिया है कि बी डी सी का वैल्यू 73 डिग्री है, बी डी सी ये वैल्यू हो गया है 73 डिग्री। हमें निकालना क्या है भैया, ए बी सी और ए सी बी। ए बी सी ये वाला पार्ट हो गया, ए बी सी तो इधर हो गया पूरा का पूरा, और इसके साथ क्या बोला है ए सी बी, ए सी बी ये वाला पार्ट हो गया, मतलब ये दोनों का सम निकालना है। तो अगर यहाँ पे 73 डिग्री है तो B D, B A C B 73 होगा, बोलेंगे हाँ। तो जो हमें सम चाहिए ना, angle A B C plus angle A C B, ये सीधी सी बात है 180 डिग्री में से 73 को माइनस करना पड़ेगा, क्योंकि तीनों एंगल का सम 180 होता है, तो आंसर आ गया 160 डिग्री। सही आंसर है 107 जो है option number one. Question number nine में है कि ratio of number of men to the number of women एक ऑफिस में टू इज टू थ्री है, average weight men and women का फिफ्टी सिक्स एंड फिफ्टी वन है, तो हमें पूरे ऑफिस का एवरेज बताना है। कोई बात नहीं, ये मेन हो गया, ये वीमेन है, टू इज टू थ्री है। अगर हम एवरेज की बात करें तो मेन का है फिफ्टी सिक्स, वीमेन का है फिफ्टी वन। टोटल एवरेज निकाल लीजिए, बहुत ही आसान है। मान लेते हैं कि एवरेज कितना है, फिफ्टी सिक्स ही है, लेकिन जो वीमेन वाला सेक्शन है हर एक वीमेन पाँच कम लेके आ रही है, तो बहुत सही बात है। टोटल कितना कम गया, पाँच तिहाई पंद्रह कम गया।
माइनस का पंद्रह। और ये कितने लोगों में डिस्ट्रीब्यूट करना पड़ेगा, एवरेज के लिए मैन वीमेन दोनों में, तो पाँच में डिस्ट्रीब्यूट कर दिया। Fifty six minus three answer आ गया फिफ्टी थ्री के जी। तो ये हो गया है सही आंसर है option number three. Question number ten में है कि रेडियस ऑफ एक सर्कल है थ्री सेंटीमीटर, ओ है सेंटर, एक लेंथ ऑफ टेंजेंट जो है पॉइंट पी से ड्रॉ करना है, पी फाइव सेंटीमीटर की दूरी पे है, तो आंसर हो जाएगा फोर। पाइथागोरियन ट्रिपलेट का सामान्य सा सवाल है। ये है आपका फाइव सेंटीमीटर की दूरी पे और ये है आपका थ्री। ये हमें निकालना है कि लेंथ ऑफ टेंजेंट कितना होगा, तो ये तो फोर होगा, पाइथागोरियन ट्रिपलेट का यूज कर लिया हमने। इलेवन में है कि difference between total surface area and lateral surface area of a cube जिसका साइड क्या है twelve centimetre. T S A minus L S A कितना होगा? टी एस ए तो होता है six A square, L S A होगा फोर ए स्क्वायर, तो आंसर आ गया टू ए स्क्वायर, एक सौ चौवालीस का डबल दो सौ अट्ठासी। सही आंसर कौन सा हो गया? Option number three. Question number twelve में है कि डिस्टेंस बिटवीन सेंटर ऑफ दो सर्कल जो है वो जिसका रेडियाई ट्वेंटी फोर एंड एटीन है उसके बीच का डिस्टेंस ऑफ फोर्टी एट, तो हमें बताना डायरेक्ट कॉमन टेंजेंट का लेंथ क्या होगा। ये जो डी सी टी का लेंथ होता है ना, ये होता है रूट डिस्टेंस बिटवीन सेंटर के स्क्वायर में से रेडियस के डिफरेंस के स्क्वायर को माइनस करना है। तो ये आ गया फोर्टी एट स्क्वायर में से रेडियस का डिफरेंस कितना है सिक्स, सिक्स स्क्वायर को माइनस कीजिए, रूट फिफ्टी फोर इंटू फोर्टी टू, तो फिफ्टी फोर इंटू फोर्टी टू आ गया ना, फोर्टी टू को लेकर फिफ्टी फोर इंटू सिक्स कितना हो जाएगा, पंच तीन सौ चौबीस, तो ये आ गया आपका अठारह रूट सेवन सेंटीमीटर। सही आंसर क्या हो गया? Option number one. थर्टीन में है कि present value of sum if the compound if the interest compounded at eighteen percent per annum for two years is nine eight one. इसका मतलब क्या है, दो साल तक एटीन परसेंट, तो आर इफेक्टिव जो है वो कितना हो जाएगा। हमें पता है कि दो साल के लिए x plus y plus x y by hundred होता है, दोनों जगह एटीन पुट करेंगे तो यहाँ पे थर्टी सिक्स और ये आ जाएगा three twenty four by hundred, कितना आ रहा है थर्टी नाइन पॉइंट टू फोर, इतना ही आ गया। तो thirty nine point two four percent का जो वैल्यू है ना ये है नाइन एटी वन, ठीक है। अच्छा नाइन एटी वन से यहाँ से अगर वन परसेंट का वैल्यू देखें तो कितना आ जाएगा, nine eighty one divided by three nine two four और ऊपर का सौ हो गया। ये कितनी बार में चला जाएगा, चार बार में, ये पच्चीस बार में। वन परसेंट पच्चीस है तो हंड्रेड परसेंट कितना हो जाएगा, two five zero zero. Two five zero zero बोले तो सही आंसर हो गया ऑप्शन नंबर फोर, यही सही आंसर। नंबर फोर्टीन में है कि एक वेंडर जो है टेन परसेंट अर्न करता है एक इन्वेस्टमेंट पे, लेकिन दूसरे पे टेन परसेंट का लॉस है, तो हमें कंबाइंड लॉस और गेन बताना है अगर इन्वेस्टमेंट का ratio one is to three है, वन इज टू थ्री है, वन वाले पे टेन परसेंट का प्रॉफिट है, इस पे टेन परसेंट का लॉस है, नेट कितना होगा, नेट तो नीचे तो थ्री प्लस वन फोर हो जाएगा, ऐसे देखेंगे तो टेन माइनस थर्टी, तो माइनस ट्वेंटी बाई फोर, इसका मतलब इसको फाइव परसेंट का लॉस हुआ है। Minus five percent means five percent का लॉस। सही आंसर है ऑप्शन नंबर। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन में कॉसेक का वैल्यू दिया है, कॉट स्क्वायर थीटा का निकालना है। तो जो कॉट स्क्वायर थीटा होता है ये तो होता है आपका कॉसेक स्क्वायर थीटा में से वन को माइनस करना है। तो कॉसेक स्क्वायर थीटा कितना होगा, बाईस उनतीस, उनतीस का square eight forty one divided by बाईस का स्क्वायर चार सौ चौरासी में से एक गया, तो नीचे तो चार सौ चौरासी आएगा। यहाँ पे दिख रहा है कि यूनिट डिजिट सेवन आना चाहिए, सेवन एक ही ऑप्शन में, तो यही सही हो जाएगा। ऐसे भी ये कैलकुलेशन ज़्यादा टफ नहीं है, यहाँ पे हम थ्री फिफ्टी सेवन लिख लेंगे। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन में है कि एक बैग को लिस्ट किया फिफ्टीन हंड्रेड पे, ये डिस्काउंट ट्वेंटी परसेंट दिया जा रहा है, लेकिन एक कंज्यूमर बोला कि ना हम ना एक सौ ग्यारह सौ चार रुपये ही देंगे, तो इसको और कितना डिस्काउंट देना पड़ेगा। कोई बात नहीं, पंद्रह सौ है, पहला डिस्काउंट ट्वेंटी परसेंट का है, मतलब पाँच के आइटम को फोर में दिया जाएगा। सेकेंड डिस्काउंट के कॉरेस्पॉन्डिंग मल्टीप्लाइंग फैक्टर आप एम एफ मान लीजिए, टोटल वैल्यू आना चाहिए वन वन जीरो फोर। पाँच से देखे तो तीन सौ बार में चला गया और चार तिहाई बारह, चलिए फोर से कैंसिल कर लेते हैं, चार दूना आठ, तीन ग्यारह, चार सात अट्ठाईस, दो तीस, इतना आ गया। फिर ये तीन से देखेंगे तो ये सौ बार में जाएगा, ये कितनी बार में जाएगा, तीन नवा सत्ताईस, बानवे बार में। तो जो मल्टीप्लाइंग फैक्टर आ रहा है ना, तेईस चौके चार से तेईस पच्चीस, इतना आ रहा है। मल्टीप्लाइंग फैक्टर तेईस बाई पच्चीस है, इसका मतलब क्या हुआ कि जो डिस्काउंट परसेंट है, डिस्काउंट तो टू यूनिट का है, दो का डिस्काउंट मिला है पच्चीस पे, गुना का सौ कर लेंगे एट परसेंट, तो यहाँ पे डिस्काउंट कितना मिल रहा है एट परसेंट। सही आंसर है ऑप्शन नंबर थ्री। नाइनटीन में बोला है कि compound ratio of three is to four and six is to seven जो है thirty six is to x, तो एक्स का वैल्यू कितना हो जाएगा फिफ्टी सिक्स। देखिए compound ratio A by B एक है एंड सी बाई डी है, अगर इसका कंपाउंड रेशियो बोले, कंपाउंड रेशियो, तो ए आपका न्यूमरेटर को मल्टीप्लाई कीजिए, डिनोमिनेटर को मल्टीप्लाई कर दीजिए, यही होता है। यहाँ पे देखेंगे तो अठारह बट्टा कितना आ जाएगा अट्ठाईस, इस अठारह के प्लेस पे छत्तीस दिया तो अट्ठाईस के प्लेस पे छप्पन ही आएगा। कौन सा आंसर सही आ रहा है option number two. Question number eighteen में two A minus three B का वैल्यू पता है, two A plus three B का वैल्यू पता है, हमें ए बी चाहिए। दोनों को अगर हम ऐड करेंगे, फोर ए का वैल्यू ट्वेंटी फोर आ गया, मतलब ए का वैल्यू सिक्स है, अगर ए का वैल्यू सिक्स है तो बी का वैल्यू कितना हो जाएगा बारह गया उधर तो दो, बी का वैल्यू आ गया टू बाई थ्री। यहाँ से ए बी निकालेंगे तो कितना आ जाएगा फोर। सही आंसर क्या आ गया ऑप्शन नंबर टू। नाइनटीन में एक्स क्यूब का वैल्यू दिया है एंड एक्स का वैल्यू दिया है, फिर हमें एक्स प्लस वाई का वैल्यू चाहिए। कोई बात नहीं, एक्स एंड वाई दोनों पॉजिटिव है। X cube minus y cube जिसका वैल्यू हो जाएगा दो सौ सत्तर। इस x cube minus y cube को हम कैसे लिख लेंगे, A minus B whole cube minus three A B into, अच्छा plus three A B into A minus B होता है।
ये वैल्यू है 270। अगर आप यहाँ पे फोकस करेंगे तो x माइनस वाई का वैल्यू 6 है, 6 का क्यूब कितना होता है 216 प्लस अट्ठारह एक्स वाई, इसका वैल्यू हो गया 270। तो अठारह एक्स वाई का वैल्यू कितना हो गया चौवन, एक्स वाई का वैल्यू कितना आ गया 3। अगर एक्स वाई का वैल्यू 3 है, एक्स प्लस वाई पता है हम, एक्स माइनस वाई पता है, तो एक्स प्लस वाई तो आ ही जाएगा। एक्स प्लस वाई कैसे आएगा, एक्स माइनस वाई के होल स्क्वायर में 4 गुना एक्स वाई ऐड कर दो, कितना आ गया 36 में 12 ऐड कर दो 48, फोर रूट थ्री। सही आंसर इसका निकल के क्या है option number 3। Question number 20 में है कि एक जो इंसान है अपना 68% खर्चा कर देता है, लेकिन वो सेव किया है कितना 14,720, तो हमें बताना है वो खर्चा कितना किया है। कोई बात नहीं भाई, आप खुद ही सोचिए कि अगर कोई 68% खर्चा ही कर दिया तो बचाया कितना 32%। इस 32% का वैल्यू कितना है 14720। हमें कहाँ जाना है 68% पे, तो हम क्या कर सकते हैं, अच्छा इसका डबल करेंगे तो 64% आ जाएगा, बोलेंगे कि ठीक है 64% का वैल्यू कितना आ जाएगा, ये तो 40 आ गया, सात दूना चौदह आ गया, चौदह दूना अट्ठाईस, एक उनतीस, इतना आ गया है। इसमें 4% और ऐड करना है, तो जब 68% जाएंगे तो 4% मीन्स इसका एक बटा सोलह, एक बटा सोलह करेंगे तो वैल्यू कितना आएगा, दिख रहा है आपको कि ये 2 से कम ही आ रहा है, ठीक है। तो उनतीस फोर फोर जीरो में 2 से कम ऐड करेंगे तो ऑब्वियसली 3 1 ही आएगा, क्योंकि 384642 बहुत दूर है, इसलिए सही आंसर हो गया ऑप्शन नंबर 2। पूरा कैलकुलेट करने की जरूरत नहीं है, वैसे इसमें कैलकुलेशन टफ नहीं था, आप कर सकते थे, लेकिन क्यों करेंगे जब ऑप्शन दिया हुआ है। 21 में है कि, अ, गिवन टेबल में दिखा रहा है कि आपको number of berth reserve in train A B and C on a particular day different classes में, तो क्वेश्चन का आंसर करना है। ये बोल रहा है कि ट्रेन बी एंड सी में टोटल कितना सीट वैकेंट है। अच्छा बताइए, तो हमें वैकेंट देखना है। देखिए बी में जो है 200 में कितना वैकेंट है, मतलब 190 भरा है तो वैकेंट कितना है 10, यहाँ पे 2, टोटल मिला के कितना आ गया 12 वैकेंट। इस 200 में 183 भरा हुआ है, वैकेंट कितना है 17, यहाँ पे 9, 17 9 26, यहाँ पे 26 हो गया। 400 में 348 भरा हुआ है, वैकेंट कितना है 52, यहाँ पे वैकेंट कितना है 36, बावन और छत्तीस मिलके 88 हो गया है। 300 में 215 भरा है, बचा कितना 85, यहाँ पे बचा 9, 85 और 9 मिलके 94 हो गया। 500 में 414 है तो भ-, बचा कितना 86, यहाँ पे कितना बचा 16, 86 और 16 मिलके 112, छः छः बारह, आठ एक नौ एक दस, एक सौ दो हो गया। अभी टोटल काउंट कर लेते हैं, छः दो आठ आठ सोलह चार बीस और दो बाईस, तीन दो पाँच आठ तेरह, तेरह नौ बाईस, एक दो तीन, तो आंसर आ गया थ्री ट्वेंटी टू। सही आंसर है ऑप्शन नंबर टू। तो इसमें बस कैलकुलेशन था और कुछ है नहीं, तो कैलकुलेशन में आपको टाइम निकालना पड़ेगा, जल्दी जल्दी कैलकुलेशन करना पड़ेगा। ट्वेंटी टू में क्या दिया है कि दीक्षा जो है एक काम को बारह घंटे में करेंगी, मतलब बारह घंटे में पचहत्तर स्क्रिप्ट लिख लेती है। मोहित जो है सेम को दस घंटे में कर लेता है। चलो भाई, जो दीक्षा है इनका इफिशियंसी क्या हो गया, पचहत्तर पेज लिखेंगे बारह घंटे में तो पचहत्तर बटा बारह हो गया, इसको तीन से करेंगे तो पच्चीस बटा चार आ रहा है। जो मनु है इनका इफिशियंसी क्या हो गया, ये पचहत्तर को लिखेंगे दस घंटे में तो पाँच पंद्रह पचहत्तर एंड पाँच दूना दस, जिसको आप तीस बटा चार भी लिख सकते, ठीक है। इन दोनों के इफिशियंसी को अगर हम ऐड करेंगे तो कितना आ जाएगा, पचपन बटा चार आ गया। तो पचपन बटा चार इनका इफिशियंसी है। अभी हमें क्या करना है, डेढ़ सौ मैन्युस्क्रिप्ट लिखना है, उसमें टाइम कितना लगेगा, तो टाइम हो जाएगा डेढ़ सौ को इफिशियंसी से डिवाइड कर देते हैं जो कि है पचपन बटा चार, तो पाँच ग्यारह एंड पाँच तीस, तो एक सौ बीस बटा ग्यारह आ गया, ठीक है। तो ग्यारह दहा के एक सौ दस, फिर दस बटा ग्यारह आवर्स, तो सही आंसर आ गया ऑप्शन नंबर थ्री। ट्वेंटी थ्री में बोला है कि ए बी सी एक ट्रायंगल है, इंटरनल एंगल बाइसेक्टर जो है एक्स पे मिल रहा है, बी एस सी तीस है तो बी एक्स सी कितना हो जाएगा, आंसर है एक सौ पाँच। कैसे हुआ भाई, यहाँ पे आपको पता होना चाहिए जो ए बी सी ट्रायंगल है, जब इंटरनल एंगल बाइसेक्टर जिस पॉइंट पे मीट करता है ना, ये एक्स है, ये जो एंगल होगा एंगल बी एक्स सी, ये होता है नाइन्टी डिग्री प्लस एक एंगल जो बचा है उसका हाफ, तो तीस का हाफ पंद्रह, नाइन्टी प्लस पंद्रह कितना हो गया एक सौ पाँच डिग्री। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर में है कि एक फिनेंशियल इंस्टीट्यूशन क्लेम करता है कि ये तीन गुना पैसे लौट आएगा पच्चीस साल में, कोई रेट ऑफ इंटरेस्ट है, तो हमें बताना सिंपल इंटरेस्ट क्या होगा, रेट ऑफ सिंपल इंटरेस्ट। एक बात बताइए, अमाउंट हो गया ना तीन गुना, सिंपल इंटरेस्ट कितना होगा, बोलेंगे दो गुना, कितने साल में, बोला पच्चीस साल में। आर का वैल्यू आर मान लेते हैं, गुना का सौ, तो पी से पी चला जाएगा, पच्चीस चौके सौ, आर का वैल्यू कितना हो गया एट परसेंट, तो सही आंसर आ गया ऑप्शन नंबर थ्री भाई। एक मिनट, सही आंसर आ गया ऑप्शन नंबर थ्री। आगे चलिए ट्वेंटी फाइव में हमें इसका वैल्यू बताना है जब A plus B plus C का वैल्यू जीरो नहीं है। ए जो है ना, ए क्या लिखा हुआ है अगर आपको पता है तो, ए तो A cube plus B cube plus C cube minus three A B C का फॉर्मूला है, तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर टू। तो इसी के साथ जो C H S L twenty twenty three pre है, इसका जो Toughest Shift है इसका सॉल्यूशन कंप्लीट हुआ। अगर आपको ये पसंद आया है तो सब्सक्राइब जरूर करें, वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करें। आपके लिए तो ये तीनों का तीनों फ्री है, लेकिन हमारे लिए बहुत ही बड़ा मोटिवेशन का काम करेगा। तो फिर मिलते हैं अगले पेपर के सॉल्यूशन के साथ।